एक यंग संत हैं बहुत ज़्यादा बागेश्वर धाम के, वो लोगों के बारे में कुछ प्रिडिक्शन करते हैं और वो कहते हैं मैं चमत्कार नहीं करता, मेरे ईष्ट की आराधना करता हूँ किसी की दुख के सुन के, और मेरे पास कुछ मतलब मेरे दादाजी से मुझे कुछ सिद्धि मिली हुई है, ये ट्रिक नई सिद्धि है, लेकिन लोगों ने उनके खिलाफ पूरा कैंपेन चला दिया। आप इसको कैसे देखते हैं?
देखिए, ये किसी पे थोपा तो नहीं जा रहा है। आपका विश्वास है, आप मानिए, आपका विश्वास है, नहीं मानिए। आपका धर्म में विश्वास है, आप मान भी सकते हैं, नहीं भी मान सकते हैं। अब जिसको विश्वास है उसकी अपनी आस्था, उसकी आत्मा संतुष्ट होती है, आप उसके मार्ग में क्यों बाधा बन रहे हैं?
एक कहावत है कि हाथी चले बाजार और कुत्ते भौंके हजार। इसी प्रकार से हाथी बाजार चल रहा है और कुत्ते हजारों की तादाद में भौंक रहे हैं। देश से भौंकना बंद हो गया था कि अब जर्मनी से भी भौंका जा रहा है। इसी प्रकार से अनेकों वीडियो बागेश्वर धाम के विरुद्ध में बनाए जा रहे हैं और इनकी पीड़ा क्या है, किस प्रकार से इनके पेट में दर्द हो रहा है, इनके पार्श्व भाग में आग कैसे लग रही है, ये मैंने अपने पिछले वीडियो के अंदर एक्सपोज भी कर दिया था। लेकिन फिर से जर्मन से कुकुर भौंका और उसके बाद सभी लोगों ने बागेश्वर धाम के ऊपर प्रश्न चिन्ह उपस्थित करना स्टार्ट कर दिया। और ये वही लोग हैं जिनको अगर फैक्ट्स की बात करने पर मैं आ जाऊं तो इनके फैक्ट्स के आधार पर मुझे उत्तर देने के लिए सिर्फ एक ही बात होता है, अंधभक्त, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वाले। कोई ना, आज हम बात करेंगे कि इनके पापा जिस प्रकार से इनको फैक्ट्स परोसते हैं और इनके पापा के लिए मेरे पास एक चैलेंज भी है, तो वीडियो के एंड तक ये चैलेंज मिल जाएगा। और सच में अगर आपके पापा आपके जर्मन शेफर्ड के पास इतनी ताकत है कि मेरे इस प्रश्नों का उत्तर दे सके, तो Bageshwar dham sarkar को आपने चैलेंज दिया था, स्वीकार है चैलेंज, मेरा भी एक चैलेंज स्वीकार कर लेते हैं। चलिए आज का वीडियो जर्मनी से, यानी कि हमारे विदेशी कुत्ते जो भौंक रहे हैं उनके लिए आरंभ करते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
फर्जी बाबा उठकर कहता है कि मैं मिस्टिक हूं, मेरे पास मिस्टिकल नॉलेज है, किसी चीज को सवाल मत करो, बस वो एक्सेप्ट कर लो जो मैं कहने लग रहा हूं। और लोग इस सब में यकीन भी कर लेते हैं। स्पेशली और भी ज्यादा तब यकीन करते हैं लोग जब कोई फर्जी बाबा इंग्लिश में बात करने लग जाता है।
So about people saying something, it's dog's pleasure to bark, what to do?
नमस्कार साथियों, जय सनातन। स्वागत है आपसे अपने YouTube channel Ashutosh Jha thoughts के अंदर, जहां हम बात करते हैं सत्य सनातन की और हमारे हिंदुत्व इतिहास की। आज का वीडियो आरंभ करने से पहले आप सभी से अनुरोध करता हूं कि कृपया हेडफोन पहन ले। हो सकता है कि मेरा संयम टूट जाए और आपके कानों तक ऐसी भाषा पहुंच जाए जिसे आप लोगों ने मेरे मुख से कभी सुनी नहीं होगी, क्योंकि जर्मनी के बारे में बात करते वक्त मेरा जो संयम है अक्सर टूट जाता है। और संयम की जहां तक बात करूं तो आपकी अदालत में जिस प्रकार से रजत शर्मा भड़के हुए थे और उसके ऊपर संयम का उत्तर Bageshwar dham sarkar ने किस प्रकार से दिया था, यह भी सुनिए।
जिस सनातन धर्म की आप बात करते हैं उसमें सबसे पहले तो संयम, धैर्य, भाषा पर नियंत्रण, ये सब।
वो वसुधैव कुटुंबकम की लेकिन कब तक धैर्य, कब तक संयम? राम की यात्रा पर कब तक पत्थर सहेंगे? पालघर के संतों को बर्बरता के साथ मारा जाता है, कब तक सहेंगे? रामचरित मानस की प्रतियां जलाई जाती हैं, कब तक सहेंगे? संतों को पाखंडी इस देश में बताया जाता है, कब तक धैर्य और संयम रखें? एक दिन भगवान का भी धैर्य खो गया था और उन्होंने भी बाण मार करके समुद्र को सुखा दिया था और रावण का दमन कर दिया था।
Bageshwar dham sarkar 2023 के जनवरी, फरवरी और आने वाले मार्च के सबसे बड़े कंट्रोवर्शियल पर्सन 26 साल के एक युवक ने पूरे लेफ्ट लॉबी की धज्जियां उड़ाकर रखी है। जो इतने सालों से हिंदुस्तान के टुकड़े करने की बात करते थे, आज उनको उत्तर देने वाले कोई पीठाधीश्वर आ चुके हैं, इसीलिए इनके पेट में पीड़ा हो रही है और इन्हें बदनाम करने के लिए न जाने कितने सारे वीडियो एक साथ लेफ्ट लॉबी डालते जा रही है और लाखों के व्यूज के साथ ये वीडियो आगे बढ़ रहा है, लेकिन हमारे वीडियो को रोक दिया जा रहा है। खैर कोई बात नहीं, सिस्टम आपका है, सब कुछ आपका है, जैसा चाहो वैसा कर सकते हैं। लेकिन यहां पर जर्मनी शेफर्ड के जितने पाले हुए कुकुर लोग आएंगे, उन लोगों से मैं बस इतना ही कहना चाहता हूं कि आपके मन में अपने पिताजी के लिए बड़ा ही रिस्पेक्ट है, होना भी चाहिए, लेकिन आपके पिताजी जब किसी को डिसरिस्पेक्ट करके अपने फैक्ट्स को तोड़ मरोड़ कर पेश करते हैं, तब उन्हें भी थोड़ा सा फैक्ट्स सिखा देना चाहिए। और जितने भी लोग यहां पर कमेंट करेंगे कि भाई वो फैक्ट्स के आधार पर बात करता है, पंडित dhirendra_shastri ढोंगी है, फैक्ट्स को पेश करो, फैक्ट्स की बात करो, अबे बस करो, तुम्हारे बाप का फैक्ट्स किस प्रकार से आता है मैं भी थोड़ा बता देता हूं, ध्यान से सुनो। करोड़ों की फंडिंग लेकर ईसाई मिशनरी भारत के अंदर धर्मांतरण करते हैं, इस बात को तो आप डिनाई नहीं कर सकते ना, ना ही आप कर सकते हो और ना ही आपका जर्मनी में बैठा हुआ बाप कर सकता है। देश की आबादी 150 करोड़ और इस 150 करोड़ के देश में ईसाई मिशनरी धर्मांतरण नहीं करते हैं, यह डंके की चोट पर फैक्ट के आधार पर आपके बाप ने प्रेजेंट किया था। देश का लोक संख्या कितना? 150 करोड़, और उसके रिपोर्ट के अनुसार 30,000 लोगों को, वाह, 30,000 लोगों को यह पूछा गया कि जन्म से लेकर अब तक आप जिस धर्म में पैदा हुए थे क्या आपका धर्मांतरण किया गया? सभी का उत्तर था नहीं। यानी आपके बाप के रिपोर्ट के अनुसार, माफ करना, फैक्ट के अनुसार देश के अंदर 0% धर्मांतरण किया जाता है। वाह, यह तुम्हारे बाप का फैक्ट था, हटाओ बे।
मेरा मूत्र पी लो।
Why don't you ask your mom to drink it?
अब हम लोग बात करते हैं अनिस की। हाँ, अनिस की, A N I S, similar है पर अलग है।
के हैं इसलिए समर्थन कर रहे हैं।
नहीं, हम भक्त हैं, हम भी हनुमान जी के भक्त हैं, वो भी हनुमान जी के भक्त हैं। उन पे हनुमान जी की कृपा है, वो पाप को हटाना चाहते हैं, लेकिन ये जो टकला है ये पाप को बढ़ाना चाहता है। जब हनुमान जी ने गए, लंका में आग लगाई, एक घर बच गया होगा जिसमें से ये टकला पैदा हुआ।
Is my name, это мой money rain, no pain, no gain, иди нахуй Monday.
Raise my name, ra-ta-ta, bang, bang.
मजाक को साइड में रखते हैं, लेकिन आप लोग को एक चीज बता देता हूं, अंधश्रद्धा निर्मूलन उतना ही ज्यादा अंधश्रद्धा है जितना उनका सनातन के प्रति घृणा है, क्योंकि अंधश्रद्धा निर्मूलन ने कभी भी क्रिश्चियन धर्मांतरण को लेकर एक शब्द तक नहीं निकाला। ये मैं नहीं कहता। अगर अंधश्रद्धा निर्मूलन का सच में अंधश्रद्धा को लेकर ही विरोध है तो मदर टेरेसा को लेकर आज तक कोई बयानबाजी, आज तक कोई विरोध प्रदर्शन क्यों नहीं किया गया? ये राजीव दीक्षित जी के बयान है, कृपया इसे ध्यान से सुनिए।
हमारे देश में देखिए क्रिश्चियन इंस्टीट्यूशंस कैसे काम करते हैं। पोप ने मदर टेरेसा को संत की उपाधि दिया। आपको मालूम आधार क्या है? आधार यह है कि मदर टेरेसा ने एक बार किसी महिला के शरीर पर हाथ रखा और उस महिला का गर्भाशय का कैंसर ठीक हो गया। मदर टेरेसा में चमत्कारिक शक्ति है, इसलिए वो संत होने के लायक है। ठीक है, अब ये साइंटिफिक है, ये साइंटिफिक है कि उन्होंने किसी के कंधे पे हाथ रखा और उसका गर्भाशय का कैंसर ठीक हो गया, इसलिए मदर टेरेसा संत होने के लायक है। ये हंड्रेड परसेंट सुपरस्टिशन है, अंधविश्वास है, लेकिन भारत सरकार ने इसके खिलाफ कुछ नहीं किया। ठीक है, अब भारत के कोई साधु संत अगर इस तरह का काम करे तो वो जेल के अंदर, क्योंकि वो अंधविश्वास फैला रहे हैं।
देश का सबसे बड़ा धोखा और देश का सबसे बड़ा खिलवाड़ अगर किसी ने किया है तो मदर टेरेसा है। मदर टेरेसा की सच्चाई अगर आप लोग को जाननी है तो मदर टेरेसा के नाम पर एक डॉक्यूमेंट्री है, Mother Teresa for the love of God. ये डॉक्यूमेंट्री आप लोग जाकर अवश्य देखिए, क्योंकि उनके जितने निजी लोग थे, उनके पर्सनल इंटरव्यूज इस सबके अंदर शामिल है। और ये डॉक्यूमेंट्री आप लोग को बताएगा कि देश के अंदर किस प्रकार से मदर टेरेसा ने अंधश्रद्धा को फैलाया और न जाने कितने लोगों का धर्मांतरण करवाया। अब यहां पर जो मैंने स्टार्टिंग में चैलेंज की बात की थी, ये चैलेंज वही है। अगर सच में ध्रुव राठी के पार्श्व भाग में आग है, सच में अगर ध्रुव राठी अंधश्रद्धा को लेकर कुछ बोलना चाहता है तो मदर टेरेसा को एक्सपोज करने वाला एक वीडियो सच्चाई के साथ निकालकर दिखा दे। बस इतना ही मेरा चैलेंज है, इसे स्वीकार करके दिखा दो। और उसके जितने भी बेटे हैं, चेले हैं, कुकुरमुत्ते हैं, कृपया इस बात को अपने पिताजी तक अवश्य पहुंचाएं।
मेरा मूत्र पी लो।
जर्मन शेफर्ड के बारे में मैं ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा, लेकिन जर्मन शेफर्ड से आप लोगों को सावधान होने की आवश्यकता है, क्योंकि ये बंदा बड़े आसानी से आप लोगों को बेवकूफ बना सकता है। ये रामायण को माइथोलॉजी कहता है, इसे कहानी बताता है, राम एग्जिस्ट नहीं करते, ये सारी बातें ये अपनी वीडियोस में कह चुका हुआ है। इसके बहुत से क्लिप्स ऐसे वायरल है, लेकिन अगले ही वीडियो के अंदर ये रामायण के ऊपर वीडियो बनाता है, कहता है कि राम जी सहनशील थे, हनुमान जी बड़े शांत स्वभाव के थे, इतने रुद्र के अवतार नहीं थे। वो बात अलग है कि उनका एक नाम रुद्रा भी है, लेकिन रामायण को काल्पनिक बताने वाले बाद में रामायण के ऊपर ही ज्ञान बांटते हैं और इनके ही वीडियो आगे पीछे लगा दोगे तो ये बंदा खुद ही एक्सपोज हो जाएगा, मुझे अलग से बताने की आवश्यकता नहीं। अब थोड़ा सा इसके जो प्रोपेगेंडा ये फैलाता है इसके ऊपर मैं बात करना चाहूंगा। मैं आप लोगों को बता दूं कि आप लोगों ने नुपुर शर्मा का केस अवश्य जाना होगा। नुपुर शर्मा के समय में इसका जो थंबनेल था वहां पर भी नफरत फैलाने वाली बात लिखी गई थी। नुपुर शर्मा इसके थंबनेल पर थे और उसके बाद सारा का सारा ब्लेम नूपुर शर्मा के ऊपर ही आ गया। वो बात अलग है कि राजस्थान में जो हुआ उसके लिए जिम्मेदार कौन? नूपुर शर्मा, वो नहीं जिन्होंने ये हत्याकांड किए थे, लेकिन सारा का सारा दोष नूपुर शर्मा का ही था। अब इस मामले में भी इसी प्रकार से किया गया कि बागेश्वर धाम ढोंगी है। और भी दो चार एग्जाम्पल छोटे मोटे उठा लो। प्रॉफेट बलजिंदर सिंह को ये लोग कुछ अभद्र टिप्पणी करके बात नहीं करेंगे और ना ही उनका एक नाम उच्चारण करके उसे अपमानित तरीके से बात करेंगे, क्योंकि पिताजी है उनके। और इसी प्रकार से दो चार छोटे मोटे एग्जाम्पल उठा लो, लेकिन बागेश्वर धाम को टारगेट करना एकमात्र इनका उद्देश्य था। उस वीडियो के बाद किसी ने भी प्रॉफेट बलजिंदर सिंह को या किसी मौलवी को नहीं गाली दिया, बल्कि बागेश्वर धाम को ही टारगेट किया गया। यह था उसका एजेंडा। अगर सच में इसे अंधश्रद्धा पर बात करनी थी तो पिछले वर्ष जो मुहिम चली थी क्रिश्चियन मिशनरियों को लेकर, जिसमें यसु यसु गाना फेमस हुआ था, तब यह वीडियो बना सकता था, लेकिन नहीं बनाया। बंदा जानता है कि कब इसे वीडियो बनाना है, कब हिंदू धर्म को सेंटर में रखकर उसे टारगेट करना है और आसपास के छोटे मोटे एग्जाम्पल दिखाकर बताना है कि भाई मैं तो अनबायस्ड हूं। और जितने मुझे लोग कहेंगे कि तू अनबायस्ड नहीं है, मैंने हर वीडियो में कहा है कि भाई मैं अपने धर्म के लिए बायस्ड हूं, सनातन के लिए ही बायस्ड हूं, हूं रहूंगा और हमेशा से था। बस भाई और कितना बताऊं, इस बंदे के नजर में सदगुरु गलत है, फ्लाइंग बीस्ट गलत है, रामनवमी का वर्डिक्ट देने वाले सुप्रीम कोर्ट भी गलत है, इंडियन गवर्नमेंट तो गलत ही पैदा हुई थी, गलत ही होगी, और जितने भी लोग हैं, रामायण गलत है, महाभारत गलत है, इतिहास गलत है, भारत एंशिएंट हिस्ट्री गलत है, हवन गलत है, हवन की पूजा गलत है, हवन की प्रक्रिया गलत है। बस अगर कोई सच है तो ये और इसके चमचे, बस इतने ही लोग सत्य है, बाकी तो सभी के सभी जनता मूर्ख है, अंधभक्त है, है ना। छोड़ो हटाओ। अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करके ये मेरा जो चैलेंज है अपने पिताजी, उनके फॉलोअर्स के कह रहा हूं, अपने पिताजी तक अवश्य पहुंचाना। अगले वीडियो के अंदर मिलता हूं सनातनियों, तब तक के लिए जय सनातन।